Hi welcome to my channel. इस वीडियो में समझेंगे square roots of rational numbers in the form of fractions. Means how to find the square roots of rational numbers in the form of fractions. तो यदि rational numbers फ्रैक्शन के फॉर्म में दिया हुआ है तो कैसे हम square root निकालेंगे? तो देखिए rational numbers जो हैं फ्रैक्शन के फॉर्म में भी होते हैं और डेसिमल फॉर्म में भी होते हैं। तो जब डेसिमल फॉर्म में होंगे तो वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, दूसरे वीडियो में। लेकिन यहाँ पर fractions के फॉर्म में यदि होते हैं तो कैसे करेंगे, कैसे फाइंड करेंगे square roots, ये हम समझेंगे। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि rational numbers तीन तरीके के हो सकते हैं यदि वो फ्रैक्शन फॉर्म में होंगे तो। पहला, पहला होगा कि वो प्रॉपर फ्रैक्शन में हो सकते हैं, proper, proper fraction, proper fraction. दूसरा होगा क्या, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। और तीसरा जो टाइप है जो rational numbers हो सकते हैं वो है मिक्स्ड फ्रैक्शन, मिक्स्ड फ्रैक्शन। तो इन तीनों का हम कैसे निकालेंगे हम यहाँ पे आपको समझाएंगे, ठीक है। पहले प्रॉपर फ्रैक्शन, यदि प्रॉपर फ्रैक्शन रहेगा या फिर इम्प्रॉपर रहेगा, उन दोनों के केसेस में आपको केवल एक ही फॉर्मूला लगाना है, वो क्या है, यदि under root of A by B यदि आप निकालना है तो क्या करना पड़ेगा कि ये जो अंडर रूट है इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है ए बाई बी पर होल पावर वन अपान टू, यही होता है ना। तो हमने पढ़ा है fractions में, सॉरी एक्सपोनेंट रूल से कि यदि किसी नंबर पर, मतलब कि ए बाई बी पर यदि पावर आपका m हो जाए तो हम क्या करते हैं कि इसका पावर हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, means a to the power m upon b to the power m कर सकते हैं, इतना इक्वल टू। तो यहाँ भी वही करना पड़ेगा, मीन्स ए का पावर लगा देंगे one upon two upon B का पावर क्या हो जाएगा वन अपान टू, मतलब कि ए का पावर वन अपान टू का मतलब क्या हो गया square root of a upon b का पावर है वन अपान टू का मतलब क्या हो गया अंडर रूट ऑफ बी, मतलब कि under root of a upon b equal to हो गया under root a upon under root b, मतलब दोनों का अलग अलग निकाल लेंगे। तो इम्प्रॉपर और प्रॉपर इस केस में भी ऐसे ही करना पड़ेगा, तो इन दोनों के केस में हमें ऐसे ही करना है। और यदि मिक्स्ड फ्रैक्शन में दिया रहेगा नंबर तो उसे पहले हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, मतलब कि मिक्स्ड फ्रैक्शन को क्या करिए, पहले पहले इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करिएगा, उसके बाद इम्प्रॉपर को करने के लिए आपको यही वाला मेथड, यही फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो this formula works for each fraction, okay. जैसे मान लीजिए कि कोई इम्प्रॉपर फ्रैक्शन मैं ले लेता हूं जिसे दिया हुआ है, let us suppose एग्जाम्पल ले लेते हैं, हमारे पास let सपोज़ है one hundred one whole one upon four hundred let suppose, और हमें निकालना क्या है इसको, इस फ्रैक्शन का, इस मिक्स्ड फ्रैक्शन का निकालना है square root. तो कैसे निकालेंगे, तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा कि हमें 101 होल वन अपान फोर हंड्रेड है तो इसको हमें बदलना पड़ेगा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में, मीन्स 400 से मल्टीप्लाई करेंगे इसमें और ये ऐड कर देंगे, ठीक है। यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं और यहाँ पे क्या करते हैं, वो ऐड कर देते हैं, तो ये बन जाता है हमारा इम्प्रॉपर फ्रैक्शन। तो 400 से मल्टीप्लाई करेंगे यदि 101 में तो मिल जाएगा हमें four zero four and double zero इतना मिलेगा, और 1 ऐड कर लेंगे तो मिलेगा हमें four zero four zero one, means यहाँ पे लिखना पड़ेगा four zero four zero one upon four hundred. अब यहाँ पर हम निकालेंगे square root of this is equal to square root of this, and इसका square root तो आप जानते हैं क्या होता है, ऊपर वाले फॉर्मूले के अनुसार हम न्यूमरेटर में लगा लेंगे इसका square root, means four zero four zero one whole upon square root of four hundred. यहाँ पर अलग अलग हम जो है फाइंड कर लेंगे। तो अब ये फाइंड करने के लिए दो तरीके हैं, या तो फैक्टराइज करके करिए, मतलब, मतलब कि square root निकालिए फैक्टराइजेशन मेथड से। फैक्टराइजेशन मेथड से कैसे निकालते हैं हम लोग, इसको फैक्टराइज करके प्राइम फैक्टर्स के फॉर्म में हम पेयर्स बनाते हैं और पेयर बना करके एक पेयर का एक नंबर जो है बाहर निकलता है। वन पेयर में से वो पेयर का एक नंबर जो है बाहर निकल जाएगा और मल्टीप्लाई करके हम निकाल लेते हैं उसका square root. और एक तरीका क्या है, Long division method. तो ये दोनों तरीके से आप जो है सॉल्व कर लेंगे। ओके, तो यहाँ पर बस हम समझ रहे थे कि कैसे करेंगे। जो मेथड है वो तो बस यही दोनों तरीके हैं, मतलब कि जो फैक्टराइजेशन मेथड होता है उससे हम small numbers का square root निकाल सकते हैं बड़ी आसानी से, और जो Long division method होता है उससे बड़े बड़े नंबर्स का निकालते हैं। जैसे कि ये बड़ा नंबर है तो इसको निकालने के लिए हमें Long division method ही अप्लाई करना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ पर कुछ और भी चीज़ें हैं जो थोड़ी सी बतानी जरूरी है आपको, कि हम लोग जानते हैं कि जो square root होता है वह निगेटिव नंबर का नहीं निकलता, मतलब कि माइनस ऑफ समथिंग का इसका निगेटिव नंबर का जो square root है वो डिफाइंड नहीं होता। क्यों? क्योंकि किसी भी निगेटिव नंबर का जो स्क्वायर होता है वो हमेशा पॉजिटिव होता है। किसी भी निगेटिव नंबर का यदि आप स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, हमेशा पॉजिटिव नंबर आएगा, मतलब निगेटिव कभी आएगा ही नहीं, इसीलिए उसका निगेटिव नंबर्स का square root नहीं निकाला जा सकता। ओके, तो यही सारी चीज़ें हैं जो हमें जाननी है इसमें। तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे निकालते हैं हम square root किसी भी rational number का जब वो fractions के फॉर्म में हो। तो एक बार और आपको दोहरा देते हैं, यदि rational number रहेगा, मतलब सॉरी यदि इम्प्रॉपर फ्रैक्शन रहेगा तो बस हम दोनों में न्यूमरेटर का अलग निकाल लेंगे square root और डिनोमिनेटर का अलग square root निकाल लेंगे, फिर हम फाइंड कर लेंगे अलग अलग।
ओके, और यदि मिक्स्ड फ्रैक्शन में रहेगा तो हमेशा उसको पहले चेंज करना पड़ेगा इम्प्रॉपर में, फिर हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं एज यूजुअली जैसे करते हैं हम। तो thank you so much for watching, इस वीडियो में इतना ही। होप कि आपको इससे कुछ मिला होगा। Thank you for watching, bye.